हेलो दोस्तों, कैसे हैं? पिछले वीडियो में हम लोग Tense से स्टार्ट किए थे दोस्त। आज हमारा Tense का सेकेंड पार्ट है। उसमें हम लोग समझे कि Tense आखिर कैसे वर्क करता है, Tense का डेफिनेशन क्या है। हम लोग डेफिनेशन क्या पढ़े थे? काम चाहे कभी भी ख़त्म हुआ हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आज ख़त्म हुआ हो कि कल ख़त्म हुआ था कि दस साल पहले ख़त्म हुआ कि हज़ार साल पहले, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क ये पड़ता है कि उसके काम का असर है कि नहीं। अगर काम का असर है तो प्रेजेंट है, नहीं है तो पास्ट है। सिंपल ही हम लोग पढ़े थे दोस्त। आज हम लोग उसी सेशन का आज कंटिन्यू करेंगे। हम लोग आज Simple Present Tense पढ़ेंगे आज। तो पहले एक चीज़ समझ लें हम लोग, Tense. Tense समझ लेते हैं दोस्त। Tense के बारे में हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, बाकी जैसे सब लोग पढ़ते हैं, बचपन से हम लोग पढ़ते हैं, हम लोग सबको जानते हैं। Present tense, यहाँ क्या दोस्त हम लोग पढ़ेंगे? Past tense. यहाँ क्या पढ़ेंगे दोस्त? Future tense. इसको हम लोग क्या बोलते हैं? वर्तमान काल। इसको क्या बोलते हैं दोस्त? भूतकाल। इसको बोलते हैं भविष्यकाल। हिंदी बहुत कठिन है दोस्त, बट थोड़ा बहुत हम लोग ट्राई करते हैं, जितना हो सके, जो जैसे उसको वैसे ही समझ लिया जाए वो बेहतर है। तो Present Tense समझेंगे दोस्त। Present Tense में आपको हम क्वेश्चन पूछे थे कि Present Tense का स्ट्रक्चर क्या होता है। उसके पहले था कि Tense का स्ट्रक्चर क्या होता है, फिर हम लोग सारा स्ट्रक्चर क्यों होता है। तो दोस्त उसको जानने के पहले इनके बारे में अगर हम थोड़ा थोड़ा जान जाएं तो उसको समझना बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। तो पहले थोड़ा सा इसको सीख लेते हैं, फिर हम उसके बाद ये समझेंगे कि Tense का स्ट्रक्चर यही क्यों होता है, ठीक है। सिंपल प्रेजेंट का क्यों होता है, पास्ट का क्यों होता है, फ्यूचर क्यों होता है, फिर वो सीखेंगे दोस्त, ठीक है। तो अब यहाँ पहले समझ लेते हैं थोड़ा सा, यहाँ पर हम लोग थोड़ा वर्कआउट कर लेते हैं दोस्त, ताकि हमको वो समझना आसान हो जाए। ये हमारा होमवर्क है, ठीक है। होमवर्क कर लेते हैं, फिर हम लोग वो काम कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, सबसे पहले हो जाता है Simple Present Tense, दूसरा क्या होगा, present continuous tense, present perfect tense, Present perfect continuous tense. चलिए, ऐसे ही हमारा पास्ट में होता है। जब हम लोग पास्ट पढ़ेंगे तो फिर इसके तरह पढ़ेंगे, फ्यूचर पढ़ेंगे तो इसके तरह पढ़ेंगे। आज हम लोग दोस्त प्रेजेंट पढ़ते हैं, क्योंकि सर दोस्त हम लोग इसमें वीडियो बहुत लंबा हो जा रहा है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक एक करके फटाफट पढ़ के निकलते हैं। पढ़ते हैं हम लोग Simple Present Tense आज पढ़ेंगे हम लोग। क्या है Simple Present Tense? तो सिंपल प्रेजेंट क्या होता है, इसके बारे में हम लोग आज पढ़ रहे हैं। तो बहुत सारे लोगों से आप पूछेंगे तो क्या बोलेगा, अगर वाक्य के अंत में ता है, ते हैं, ती हैं, अगर लगा रहता है तो उसको हम लोग Simple Present Tense बोलते हैं। लोग ऐसा आपको बोलता है, सही भी है, बिल्कुल सही है। मैं जाता हूँ, मैं आम खाता हूँ, मैं पटना जाता हूँ, मैं दिल्ली जाता हूँ, मैं सोता हूँ, मैं दस बजे सोता हूँ, कुछ भी आप लगाएंगे सब हमारा Simple Present Tense है। तो कोई अगर आपसे पूछे मैं एक लड़का हूँ, ये कौन सा Tense है? आप लोग बच्चे हैं, कौन सा Tense है? आप लोग मेरे स्टूडेंट हैं, कौन सा Tense है? आप लोग मेरे दोस्त हैं, तो कौन सा Tense होगा? दोस्त ये सारा वाक्य भी हमारा Simple Present Tense में है, ठीक है। तो अगर कोई बोलता है कि मैं आम खाता हूं, मैं आम खाता हूं, जैसे आई ईट अ मैंगो बोला, तो ये अगर सिंपल प्रेजेंट में है तो मैं एक लड़का हूं, I am a boy, ये भी सिंपल प्रेजेंट है। दोनों सिंपल प्रेजेंट है दोस्त। तो यहां पर ता है लगा हुआ है, यहां पर ता नहीं है, इसका ये मतलब नहीं है कि ये Present Tense में सिंपल प्रेजेंट में नहीं है, ये भी सिंपल प्रेजेंट में ही है दोस्त। क्लियर है? क्यों है हम इसको बाद में साबित करेंगे कि सिंपल प्रेजेंट में ही क्यों है, ठीक है। हम हर एक चीज को साबित करके आपको बताएंगे दोस्त, बिल्कुल फंडा क्लियर रखिएगा। हम हर एक चीज को साबित कर देंगे, आखिर ऐसा ही क्यों है, ऐसा ही क्यों लिखा गया, कुछ और क्यों नहीं लिखा गया, हम हर एक चीज को साबित करके आपको बताएंगे, ठीक है। पहले बेस तो ठीक कर लें यार, फाउंडेशन होगा तभी तो इमारत खड़े करेंगे। चार मंजिला घर बनाएंगे कि पांच मंजिला घर बनाएंगे कि दस मंजिला घर बनाएंगे, पहले फाउंडेशन तो उतना मजबूत हो कि दस मंजिला का मकान उसके ऊपर बर्दाश्त हो सके। तो हम लोग पहले उतना जबरदस्त फाउंडेशन क्रिएट करेंगे, फिर उसके बाद अपना इमारत खड़ा करेंगे दोस्त, ठीक है। तो सिंपल प्रेजेंट का स्ट्रक्चर क्या होता है? सब्जेक्ट प्लस we one या वी फाइव प्लस ऑब्जेक्ट।
ये इसका स्ट्रक्चर होता है दोस्त, ठीक है। सब्जेक्ट यानी कर्ता, we one यानी कि plural form of verb, V five का मतलब क्या हो गया दोस्त कि ये प्रेजेंट फॉर्म ऑफ वर्ब और ऑब्जेक्ट। जैसे यहां पर आप देखिए ये क्या है, सब्जेक्ट है, ईट क्या है, we one है, और मैंगो क्या है भैया, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है। यानी कि ये क्या है, we one क्या है, प्लूरल फॉर्म ऑफ वर्ब, क्योंकि सब्जेक्ट जैसा होगा वैसा ही वर्ब होगा। हम आपको जब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट या सब्जेक्ट कॉनकॉर्ड वर्ब कॉनकॉर्ड या बहुत तरह के नामों से सब लोग जानते हैं, सिंटेक्स बोलते हैं, अलग-अलग नामों से जानते हैं, बट मेन समझ लीजिए सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट जिस दिन हम लोग पढ़ेंगे उसमें भी हम लोग सारा चीज़ डिटेल में सीखेंगे दोस्त। आज हम लोग Tense पढ़ रहे हैं, पहले Tense समझ लेते हैं। क्लियर है? चलिए, ये समझ में आ रहा है, क्लियर है। अब इसके बाद थोड़ा सा और हम लोग इसमें डिटेल में जाते हैं। डिटेल में कैसे आएंगे अभी समझते हैं कि सिंपल प्रेजेंट का यूज कैसे कैसे करते हैं हम लोग। जब तक हम लोग उसका यूज नहीं सीखेंगे मजा नहीं आएगा दोस्त, यानी यूज सीखना बहुत ज़रूरी है, बिना यूज सीखे काम नहीं होगा। तो इस स्ट्रक्चर को हम खाली अपने पास रखते हैं, बाकी को हम इरेज करके देखते हैं आगे, ठीक है। अब इसमें समझना यह है कि Simple Present Tense का यूज कहां कहां करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, नोट्स जरूर बना लीजिएगा, ये पूरा काम करेगा। हम पूरा तो नहीं लिखेंगे बट आप नोट्स जरूर बनाते जाइएगा, हम सारा एग्जाम्पल सब लिखते जाएंगे दोस्त, ठीक है। बाकी जो बोलेंगे आप उसको पॉज कर करके लिखते चले जाइएगा। सबसे पहला, जिस चीज की हम लोग को आदत होती है, एकदम एवरीडे हैबिट होता है, ठीक है, उस आदत को हम लोग Simple Present Tense लिखते हैं। कंप्लीट आदत, पूरा आदत। जैसे मैं स्कूल जाता हूं, अगर कोई आप बोलता है स्कूल जाता हूं, मतलब स्कूल आप डेली जाते हैं। अगर स्कूल में छुट्टी नहीं हो तो आप रेगुलर स्कूल जाते हैं। मैं स्कूल जाता हूं, मैं खाना खाता हूं, मैं सोता हूं, मैं खेलता हूं, मैं पढ़ता हूं, मैं बोलता हूं, ये सब काम क्या है? Simple present tense, ठीक है। यानी जिस चीज की आदत होती है, हमको परमानेंट आदत है उस काम को करने की, तो हमारा आदत को किस में शो किया जाता है? हैबिट को Simple Present Tense में। जैसे मैं क्या बोलूं कि मैं स्कूल जाता हूं, आई गो टू स्कूल, मैं स्कूल जाता हूं दोस्त, मैं स्कूल जाता हूं। ये हमारा आदत है, एकदम पूरा आदत है दोस्त, ठीक है। दूसरा, मेरा जो जितना एग्जाम्पल लिख रहे हैं ना दोस्त, ये सब आपका एक एक, मतलब, समझ सकते हैं सेगमेंट है, रूल टाइप का आप समझ सकते हैं कि वहां पर हम लोग यूज करते हैं। दूसरा, कोई भी चिरंतम सत्य वाली बात हो, यूनिवर्सल ट्रूथ वाली बात हो, यूनिवर्सल ट्रूथ, यूनिवर्सल ट्रूथ क्या हो सकता है? मैं एक लड़का हूं, यूनिवर्सल ट्रूथ है दोस्त, नहीं है? आप मेरे स्टूडेंट हैं, नहीं है? हैं। आप बहुत अच्छे हैं, नहीं है? हैं। ये यूनिवर्सल ट्रूथ है। सूरज पूरब में उगता है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। सूरज पश्चिम में डूबता है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। चंद्रमा पृथ्वी के चारों ओर घूमता है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। तारे टिमटिमाते हैं, यूनिवर्सल ट्रूथ है। मतलब जितने भी यूनिवर्सल ट्रूथ वाले जो सेंटेंसेस हैं सब वो सिंपल प्रेजेंट से लिखाते हैं। The sun rises in the east, हम एक एग्जांपल लिख देते हैं, the sun rises in the east, सूरज पूरब में उगता है। ठीक है, सूरज पूरब में उगता है। आप ऐसा कोई भी वाक्य लेंगे जो कि चिरंतन सत्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, उसको हम लोग सिंपल प्रेजेंट में लिखते हैं दोस्त। चलिए तीसरा बात लिख दें, जितना भी इडियम्स और फ्रेजेस हैं उसको भी हम लोग सिंपल प्रेजेंट में लिखते हैं। जैसे जितना भी कहावत है ना भैया, जहां चाह वहां राह, चले ना आवे अंगने में टेढ़, हाँ, जैसन बोओगे वैसन काटोगे, क्या है ये सब? सब हमारा सिंपल प्रेजेंट में लिखाता है। कैसे लिखते हैं? अगर आप देखेंगे क्या बोलते हैं, ईमानदारी एक अच्छी नीति है, no pain no gain, simple present है ना। Honesty is the best policy, where there is will there is a way, ऐसे बोलते हैं ना। The bad carpenter quarrels with his tools, ये सब क्या है? चले ना आवे आंगन में टेढ़। ये सब सारा हमारा जो इडियम्स है, जो कहावत है, जो लोकोक्तियां हैं, ये सब सिंपल प्रेजेंट में लिखाता है। हम एक खाली लिख देते हैं, क्या लिख दें? Honesty is the, honesty is the best policy. हम लोग बचपन से लिखते आए हैं दोस्त। यहाँ पर देखिए हम सब में गोल गोल कर दे रहे हैं, ये आपको बताएगा कि ये हमारा सिंपल प्रेजेंट में लिखा हुआ सेंटेंस है। ठीक है, अगला जो है हमारा एक हमारा परमानेंट आदत होता है, नेचुरल आदत होता है दोस्त। नेचुरल आदत क्या होगा? हम अपने दाहिने हाथ से लिखते हैं, आप बाएं हाथ से लिखते हैं, हम अपनी आंखों से देखते हैं, पैरों से चलते हैं, मुंह से खाना खाते हैं। ये सब क्या है? मेरा नेचुरल आदत है। मैं स्कूल जाता हूं, ये भी मेरा नेचुरल है भैया। आप पढ़ने जाते हैं, हम पढ़ाने जाते हैं, अंतर तो इतना ही है। स्कूल तो हम लोग दोनों जाते हैं। अगर सीखने और सिखाने कार्यक्रम ना हो तो ना आप स्कूल जाएंगे ना हम स्कूल जाएंगे।
आप जाके देखिए कि आपके पिताजी स्कूल जाते हैं, आपकी माताजी स्कूल जाती हैं, आपके दादाजी स्कूल जाते हैं, नहीं जाते हैं, लेकिन आप जाते हैं, आपका ये नेचुरल आदत है। हम जाते हैं, मेरा नेचुरल आदत है। क्यों? आप पढ़ने जाते हैं, हम पढ़ाने जाते हैं। ठीक है, तो ये हमारा नेचुरल हैबिट है। तो I write with my right hand, मैं अपने दाहिने हाथ से लिखता हूं। क्या लिखेंगे? यहां लिख देते हैं ईमानदारी एक अच्छी नीति है, अच्छी नीति है। ठीक है, यहां पर क्या लिख दें? मैं अपने दाहिने हाथ से लिखता हूं। ठीक है, तो आप क्या करेंगे, हम तो एक एक एग्जाम्पल दे रहे हैं, आप क्या कीजिएगा, अपने से दो चार पांच जितना आपसे बन पड़े उतना एग्जाम्पल सब में लिखिएगा। और एक चीज़ और दोस्त, अगर आप अपनी इंग्लिश को सुधारना चाहते हैं, जो हिंदी भाषी हैं, जो मराठी भाषी हैं, जो अलग-अलग अपना रीजनल लैंग्वेज में जो जानते हैं, ज़रूर उसका रीजनल लैंग्वेज ज़रूर लिखिएगा। अगर हिंदी पढ़ते हैं तो हिंदी ज़रूर लिखिएगा, इंग्लिश पढ़ते हैं तो इंग्लिश तो कंपलसरी सबके लिए है, बंगाली पढ़ते हैं तो बंगला लिखिएगा, मराठी पढ़ते हैं तो मराठी में लिखिएगा। जो लैंग्वेज आप यूज़ करते हैं उसमें ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। बिकॉज क्योंकि ये क्या करता है, ये आपको हेल्प करता है इसको यूज़ करने में, क्योंकि हम लोग का इंग्लिश मदर टंग नहीं है दोस्त, it is not our mother tongue at all. तो मदर टंग नहीं है तो first of all we need to know what is our mother tongue and then we convert that mother tongue into English. ठीक है, तो उसको कन्वर्ट करने के लिए we need to know what is the exact Hindi of that और दैट लैंग्वेज, तब उसका हम लोग इंग्लिश यूज करेंगे दोस्त। ठीक है, ये हम लोग को बहुत हेल्प करेगा। अगला है एडवर्बियल क्लॉज। अब आप बोलेंगे सर एडवर्बियल क्लॉज क्या है? भैया अभी समझ लीजिए, जब हम लोग क्लॉज स्टार्ट करेंगे तो क्लॉज में हम समझा देंगे आपको एडवर्बियल क्लॉज, बट थोड़ा सा समझ लीजिए। एडवर्बियल क्लॉज में जो सबऑर्डिनेट क्लॉज होता है वो एडवर्ब की तरह काम करता है। मतलब जैसे एक वाक्य में एडवर्ब का काम क्या है, वाक्य में यूज्ड वर्ब को, ठीक है, एडजेक्टिव को क्वालिफाई करे, एडवर्ब को भी क्वालिफाई करे, उस शब्द को हम लोग एडवर्ब बोलते हैं। यहां पर उस शब्द के जगह पर एक वाक्य होता है जो कि प्रिंसिपल क्लॉज के वर्ब को या एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा हो। सिंपल, एक शब्द के जगह पर एक वाक्य होगा, बस इतना ही समझ लीजिए। फिलहाल हम सेंटेंस लिखते हैं, अगर तुम लोग आओगे ना बाबू तो हम तुम लोग को पढ़ा देंगे।
अगर तुम लोग आओगे तो पढ़ा देंगे, नहीं आओगे तो नहीं पढ़ाएंगे। अगर तुम आओगे तो हम लोग पिकनिक पे चलेंगे भैया, नहीं आओगे तो नहीं जाएंगे, ठीक है। तो अगर तुम लोग आओगे तो मैं जाऊंगा, ठीक है। एकदम सिंपल वाक्य लिख देते हैं, बाकी बोलने के लिए तो बहुत से बोल देंगे। एक सिंपल वाक्य लिखते हैं, अगर तुम आओगे तो मैं जाऊंगा। If you come I will go. यदि तुम आओगे तो मैं जाऊंगा, यदि तुम आओगे, आओगे भैया बड़ी कठिन है, आओगे तो मैं जाऊंगा। देखिए अब एक चीज देखिए, ये कौन सा Tense है? सिंपल प्रेजेंट है ना भैया। ये कौन सा है? फ्यूचर है ना। अर्थ देखिए यहां, आओगे जाऊंगा, दोनों फ्यूचर है ना। आपको थोड़ा देर पहले बोले थे ना, हम लोग सिंपल प्रेजेंट का यूज करके भी फ्यूचर का अर्थ निकाल लेते हैं, निकल रहा है ना। अगर तुम आओगे, आए तो नहीं हो, तुम जब आओगे तब मैं जाऊंगा, यानी सब काम फ्यूचर में ही होगा। बट यहां पर क्या है, लिखे किसमें है भैया? प्रेजेंट में लिखे, याद रखिएगा। यानी ये हमारा क्या हो गया? एडवर्बियल क्लॉज हो गया। ये हमारा क्या हो गया? प्रिंसिपल क्लॉज हो गया। ये हमारा एडवर्ब क्लॉज हो गया, ये हमारा प्रिंसिपल क्लॉज हो गया, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत है? नहीं। अब एक रूल और है, <coughs> सॉरी, इस तरह जो हम लोग यूज किए जा रहे हैं, कुछ और समझिए। कभी-कभी ऐतिहासिक घटना या स्टोरी को भी हम लोग सिंपल प्रेजेंट में लिख देते हैं। आप बोलेंगे सर ऐतिहासिक घटना, अरे हाँ भैया, बाबर अकबर का जमाना, भगवान राम महाभारत का जमाना। बोलेंगे सर वो तो बीते हुए सर हजारों साल हो गया। अरे हाँ भैया, हजारों साल हो गया तो क्या करें, लिख सकते हैं लेकिन सिंपल प्रेजेंट में। कैसे लिख सकते हैं अब सुनिए। कहानी बोलते हैं ना, राम जी रावण को मारते हैं, तब सीता को लेकर अयोध्या वापस लौटते हैं, उसी के उपलक्ष्य में दीपावली मनाई जाती है, ऐसा बोलते हैं ना भैया। तो क्या हो गया, राम रावण को मारते हैं, तो क्या लिखेंगे यहां पर? राम किल्स रावणा। राम जी रावण को मारते हैं, राम रावण को मारते हैं। हो गया ना, लिख दिया ना। अब पानीपत की लड़ाई शुरू होती है। Now the battle of Panipat begins. बहुत सारे मूवीज में आप सुनते होंगे, बहुत सारे मूवीज में कभी अमिताभ बच्चन की आवाज में, कभी मनोज बाजपेयी की आवाज में, कभी आशुतोष राणा की आवाज में, कभी अनुपम खेर जी की आवाज में, कभी ओमपुरी की आवाज में, कभी अमरीश पुरी की आवाज में। जब मूवी स्टार्ट होती है तो शुरू में एक एंकर होता है जो मूवी को डिस्क्राइब करता है, और जब मूवी को डिस्क्राइब करता है तो उसमें आप सुनिएगा, आपको ये वाला पोर्शन, छठा वाला जो ऑप्शन आपको जो दिख रहा है, ये बहुत ज़्यादा यूज होता है। ठीक है, यानी कि कोई भी कहानी को हम लोग प्रेजेंट में भी बोल सकते हैं, पास्ट में बोल सकते हैं। ठीक है, तो दोनों में यूज किया सकता है। तो हम लोग यहाँ पर भी उसको जब यूज करेंगे तो सिंपल प्रेजेंट में यूज कर सकते हैं। क्लियर है दोस्त, कोई दिक्कत नहीं? एक चीज और, इतने में एक चीज और हम आपको बता दें, सात नंबर यहाँ इसको इरेज करके लिख दे बाबू, चलो लिख देते हैं इसको। अब इसकी तो जरूरत नहीं है, एक और लिख देते हैं, आपको मजा आ जाएगा। एक और बहुत अच्छा वाक्य है जो आपको समझेंगे तो आपको खूब मजा आएगा। वाक्य ये है दोस्त कि <clears throat> निकट भविष्य में होने वाली निश्चित घटना को भी हम लोग सिंपल प्रेजेंट में लिख देते हैं। क्या बोलते हैं? निकट भविष्य में होने वाली निश्चित घटना। तो आप बोलेंगे सर निश्चित घटना क्या होगा? देखिए हम भी एग्जाम्पल देते हैं। एग्जाम्पल नंबर सेवन, क्या बोले? निकट भविष्य में होने वाली निश्चित घटना। समझ में आ रहा है कैसे होगा? तो कल कल प्रधानमंत्री मान लेते हैं कलकत्ता में आएंगे, कल प्रधानमंत्री कलकत्ता में आएंगे, हम हिंदी पर लिख देते हैं, कल प्रधानमंत्री कलकत्ता में आएंगे। ठीक है, आएंगे तो आप बोलेगा आएंगे तो हम करें, अरे कुछ मत कीजिए, बस अंग्रेजी भी हम लोग सीख लेते हैं। तो PM comes to Kolkata tomorrow. आप बोलेंगे भैया आप यहां पर ये क्यों लिखे सिंपल प्रेजेंट में, सेंटेंस तो यहां पर फ्यूचर में है। हाँ, निकट भविष्य में होने वाली निश्चित घटना, हम अभी बार बार बोल रहे हैं, निकट भविष्य में होने वाली निश्चित घटना को हम लोग सिंपल प्रेजेंट में लिखते हैं। इसको हम लोग ट्रांसलेशन अगर बनाएं तो PM is going to come Kolkata tomorrow भी लिख सकते थे, कल आने जा रहे हैं, अर्थ तो यही निकलेगा। हम PM will come to Kolkata tomorrow, ये भी सही अर्थ है, लेकिन हम लोग यहां पर सिंपल प्रेजेंट में लिखेंगे, वो ज्यादा सटीक है, ज्यादा सही है दोस्त। ठीक है, फ्यूचर में क्यों नहीं लिखे? फ्यूचर में नहीं लिखने का रीजन सिर्फ इतना है कि फ्यूचर में अगर लिखते हैं उस वाक्य को तो वाक्य की स्थिति थोड़ी डमाडोल हो जाएगी। आ भी सकते हैं, नहीं भी आ सकते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री का जो कार्यक्रम होता है ना, वो बहुत पहले से प्री डिसाइडेड होता है, शेड्यूल्ड होता है वो, और उसमें आज वो डिसाइड नहीं होता कि आज वो आ रहे हैं, इट इज़ प्री डिसाइडेड। हाँ, सम एक्सटेंट पे कभी-कभी वो अचानक से पहुंच जाते हैं, लेकिन उसके लिए भी पहले से डिसाइड किया रहता है, अचानक से नहीं पहुंचते हैं, क्योंकि उनका जो बॉडीगार्ड है, उनका जो सिस्टम है, वो पूरा एक पैटर्न बना हुआ है दोस्त, अचानक से कहीं नहीं जाते, वो पूरा डिसाइडेड होता है, तो पहले से वो फिक्स्ड प्लान है। तो यहाँ पर क्या होगा, प्रधानमंत्री आएंगे तो क्या हो जाएगा, निश्चित घटना है तो सिंपल प्रेजेंट में ही लिखेंगे। क्लियर है दोस्त? अब हम लोग पढ़ते हैं, आप इसका नोट्स बना लीजिएगा। अब हम लोग कॉन्टिन्यूअस पढ़ेंगे दोस्त। क्या पढ़ेंगे? Present continuous tense. इसका स्ट्रक्चर क्या होता है दोस्त? Subject plus is am are plus V four plus object. तो आप बोलेंगे सर यही क्यों होता है? यस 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 दोस्त, हाँ यही तो मेन क्वेश्चन है हम लोगों का, यही तो सीखना है। ये स्ट्रक्चर यही क्यों लिखते हैं, दूसरा क्यों नहीं लिखते हैं, है ना? ये अगर प्रेजेंट कंटिन्यूअस का अगर ये स्ट्रक्चर है तो यही क्यों है, कुछ और भी तो लिख सकते थे, यही क्यों लिखते हैं दोस्त? यही तो मेन क्वेश्चन है। चलो ठीक है, ये भी समझेंगे, पहले अपना कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें। तो इसका सिंपल मतलब होता है जब कोई काम वर्तमान में अपना असर दिखाते हुए चालू रहता है तो उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, प्रेजेंट कंटिन्यूअस। इसका एक बेसिक कॉन्सेप्ट दे देते हैं आपको दोस्त, खूब मजा आएगा, बेसिक कॉन्सेप्ट समझिएगा। जब भी हम लोग प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस की बात करेंगे तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में एक बहुत कॉन्सेप्चुअल बात है। काम कब शुरू होता है? अभी तो जारू है, जारी है काम, लेकिन ठीक है, शुरू कब होता है सोचिए और बताइए, शुरू कब होता है? तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में काम रिसेंट पास्ट में शुरू होता है, याद रखिएगा। काम कब शुरू होता है? रिसेंट पास्ट में स्टार्ट होता है और अभी वर्तमान में प्रेजेंट में कंटिन्यू होता है। स्टार्ट हुआ कब? पास्ट में, और अभी भी चल रहा है। पास्ट मतलब कब पास्ट? बहुत लंबा पास्ट नहीं, रिसेंट पास्ट मतलब हाल में, और अभी भी जारी है।
मतलब एग्जाम्पल देते हैं आपको, जैसे मान लेते हैं कि हम पांच रोटी खाते हैं, ठीक है, दस रोटी भी खा सकते हैं, थोड़ा शरीर है तो खाएंगे, आप भी खाइए। मान लेते हैं हम खाते हैं दस रोटी, तो एक रोटी को खाएंगे तो एक रोटी को खाने में कम से कम एक से सवा मिनट, दो मिनट तो लगेगा ना भाई, उससे जल्दी तो नहीं खाते हैं। रोटी तोड़े सीधे मुंह में डाले अंदर निकल गए, ऐसा थोड़ी होता है। रोटी तोड़े, सब्जी दूध जो भी है मिलाए, मुंह में डाले, थोड़ा चबाए, उसके बाद उसको अंदर में लिए। तो क्या होता है कि आपको समय लगता है। जैसे मान लेते हैं हम खाना शुरू किए, एक रोटी खाए, दो रोटी खाए, तीन रोटी खाए, कुछ तो वक्त निकला ना, दो चार मिनट पाँच मिनट तो निकला। तब तक आपका फोन आता है, सर जी हम लोग को ये प्रॉब्लम है सर, थोड़ा बता देंगे क्या? तो हम आपको क्या बोलेंगे, बाबू हम अभी खा रहे हैं, बस दस मिनट के बाद तुमको बताते हैं, तुम व्हाट्सएप कर दो प्रॉब्लम को, हम सॉल्व करके भेजते हैं। ऐसे ही होगा ना। तो क्या हुआ, हम रोटी खा रहे हैं, मतलब कब से शुरू किए भैया, रिसेंट पास्ट में शुरू किए, हाल में ही शुरू किए, जो अभी भी चालू है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल, आप स्कूल जा रहे होते हैं, मान लेते हैं आपके पास फोन होता है, आप कॉलेज जा रहे हैं तो आपके पास फोन है, आपका कॉलेज मान लेते हैं सात बजे से कॉलेज है, ठीक है, सेवन ए एम से कॉलेज है, और आप घर से साढ़े छः बजे निकल गए हैं, आपको इस कॉलेज पहुंचने में आधा घंटा लगता है, ठीक है। आप गए कॉलेज, क्योंकि हाँ दोस्त हम लोग कॉलेज ऐसे होता सिक्स फोर्टी फाइव में हमारा कॉलेज था, ठीक है, हमारा कॉलेज स्टार्ट होता था six forty five in the morning, छः पैंतालीस में हम लोग को छः बजे निकलना पड़ता, क्योंकि दोस्त हमको पैदल पैदल कॉलेज जाना पड़ता था, थोड़ी पैसे की तंगी थी तो कॉलेज पैदल जाते थे दोस्त, पैसा बचाना होता था ना, क्योंकि बुक्स खरीदनी होती थी, मैगजीन्स खरीदने, पापा से पैसा मांग नहीं पाते थे, ठीक है, तो हम लोग पैदल जाते थे कॉलेज पैसा बचाने के लिए, ताकि मैगजीन खरीदना रहता था, और बहुत सारा मैगजीन लेना पड़ता था, उतना सारा मैगजीन का पैसा कहाँ से आएगा, पापा से मांगते थे तो पापा डांट देते थे, है ना। तो क्या करते हैं हम लोग, पैसा को मैनेज करते हैं। तो हम लोग साढ़े छः बजे निकल गए पैदल स्कूल जाने के लिए। आपका दोस्त का फोन आता है, अरे यार राजू तू कहाँ है भाई? तो राजू बोलता है अरे यार कॉलेज जा रहे हैं। कॉलेज के लिए निकला कब था वो? निकला होगा वो छः तीस में निकला होगा, हो सकता है छः चालीस में उसके दोस्त का कॉल आया होगा, या छः पैंतालीस में कॉल आएगा, छः पचास में कभी भी कॉल आया होगा। वो क्या बोलता है, अरे यार कॉलेज जा रहे हैं, बाद में बात करना। इसका मतलब काम रिसेंट पास्ट में शुरू हुआ और अभी भी जारी है। आप हमसे एक सवाल पूछ दीजिए, सर ये रिसेंट पास्ट अगर ये लॉन्ग पास्ट हो जाए तो क्या होगा? अगर हम आपको रिसेंट पास्ट बोले, आप बोल दीजिए सर लॉन्ग पास्ट कर दीजिए इसको, तो हो सकता है ना, कोई बुराई थोड़ी है। अगर ये लॉन्ग पास्ट कर देंगे, बीस वेरी गुड, गुड, वेरी गुड। इसको आप अगर लॉन्ग पास्ट बना दीजिए, लॉन्ग पास्ट प्लस प्रेजेंट कर दीजिए इसको, यानी काम अभी जारी है, कंटिन्यू कीजिए। प्रेजेंट में क्या कर दीजिए, कंटिन्यू कर दीजिए इसको, यानी अभी जारी है, अभी जारी है कर दीजिए, ठीक है। यही वाला करनी ना, अभी भी जारी है, अभी भी जारी है, लेकिन ये हाल में हुआ था, ये लंबे पास्ट में था। क्या था? लंबे पास्ट में था, लंबे पास्ट में शुरू हुआ। तो पता है क्या हो जाएगा, यहां जो ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस है ना दोस्त, यहां पर किस में बदल जाएगा मालूम है? यहां पर बदल जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस Tense में बदल जाएगा। बस एक शब्द का अंतर और पूरा का पूरा Tense में बदलाव। यहां हाल के जगह थोड़ा रिसेंट के जगह लॉन्ग कर दिए तो पूरा का पूरा Tense ही बदल गया। देख लिए, अगर काम रिसेंट पास्ट में शुरू हुआ है तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस, लॉन्ग पास्ट में शुरू हुआ तो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। यही तो कॉन्सेप्ट है दोस्त, यही तो चीज सीखना अपने को, क्यों आखिर ऐसा यूज हुआ, कैसे बन गया। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस और प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में कहां डिफरेंस हुआ, यही तो अंतर है कि यहां पर आपका रिसेंट पास्ट में शुरू होता है, यहां पर आपका लॉन्ग पास्ट में शुरू होता है। यानी कि उदाहरण के तौर पे दोनों को उदाहरण दे देते हैं आपको, बहुत मजे समझ में आएगा, दोनों को एक साथ समझा देते हैं, ठीक है। परफेक्ट को भी समझना बहुत जरूरी है, बिना परफेक्ट समझे मजा नहीं आएगा इसको समझने में दोस्त। तो क्या करें, पहले इसको समझा लेते हैं, फिर परफेक्ट समझते हैं, फिर इसको समझते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, इसको इरेज नहीं करते हैं, बस यहाँ साइड में लिखते हैं। चलो बिना इरेज किए इसको करते हैं, समझते हैं, कोशिश करते हैं दोस्त, बहुत मजेदार है Tense, बहुत लाजवाब है दोस्त, मजा आ जाएगा समझ के। तो जैसे हम एग्जाम्पल लिखते हैं, मैं खाना खा रहा हूं, खाना खा रहा हूं, I am eating food. इसका स्ट्रक्चर देखिए, ये हो गया हमारा सब्जेक्ट, ठीक है, एम हो गया हमारा एक्सुलरीज, वी फोर हो गया ये वी फोर, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। फुलफिल हुआ दोस्त, ये पूरा समझ में आ रहा है? बिल्कुल वही, मैं खाना खा रहा हूं, मैं स्कूल जा रहा हूं, मैं पढ़ रहा हूं, मैं खेल रहा हूं, मैं सो रहा हूं, I am sleeping, I am going, I am dancing, I am jumping, I am playing, whatever you want to say, just make the sentence in this form only, that will be in present continuous tense, there is no issue in that. Okay fine, समझ गए दोस्त हम लोग इसको, इतना क्लियर है हम लोग का, पूरा चीज क्लियर होगा, ग्रेट।
प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस हो गया। Now the times for what, present perfect. This is the only thing. हाँ, एक चीज और भी है इसमें, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का यूज करके हम लोग फ्यूचर का भी अर्थ निकालते हैं। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का यूज करके हम लोग फ्यूचर का भी अर्थ निकालते हैं। Just I am giving you an example and that example is what, कल हम लोग पटना जाएंगे या जाने वाले हैं या जा रहे हैं, हम लोग कल पटना जा रहे हैं, ऐसे बोलते हैं ना, कल हम लोग पटना जा रहे हैं। हम लोग बोलते नहीं है कल हम लोग सर पटना जा रहे हैं सर, कल हम लोग दिल्ली जा रहे हैं सर, कल हम लोग अमेरिका जा रहे हैं सर। तो we are going to Patna tomorrow, we are going to Patna tomorrow, हम लोग कल पटना जा रहे हैं। ठीक है, हम लोग कल पटना जाने वाले हैं सर, इससे भी क्या अर्थ निकलता है फ्यूचर का, लेकिन हम लोग यहां पर वो मैच नहीं करेगा, बट हम आपको बता दे रहे हैं कल हम लोग पटना जाने वाले हैं। ये तो चूंकि इसमें का नहीं सेंटेंस है, बट हम आपको बता दे रहे हैं, वो कॉन्टिन्यूअस का सेंटेंस नहीं है। कल हम लोग पटना जाने वाले हैं, अर्थ निकल रहा है ना लेकिन फ्यूचर में, हाँ बस खाली बता रहे हैं, बट ये सेंटेंस इसका नहीं है, ये सेंटेंस है सिंपल प्रेजेंट का। हाँ, ये सिंपल प्रेजेंट का सेंटेंस है, सिंपल एसपी का सेंटेंस है ये। ठीक है, we are to go to Patna tomorrow. आप बोलेंगे सर यहां आर लगा हुआ है सर, अरे भैया यहां आर लगा है वो तो हम भी देख रहे हैं, लेकिन we four लगा है नहीं ना लगा है, तो ये कंटिन्यूअस नहीं है भैया, ये सिंपल प्रेजेंट है। अब आप बोलेंगे सर कैसे है, हम आपको हर एक चीज बता देंगे बाबू, कॉन्सेप्ट खाली पहले किस समझ नहीं है, हम आपको हर एक चीज समझाएंगे क्यों होता है, एक एक चीज बताएंगे आपको जो शायद कहीं पर भी लिखा नहीं मिले, कहीं कोई बताया ना होगा, जानता सब कोई होगा, किसी का ध्यान नहीं होगा इसके ऊपर। ठीक है, जब बताएंगे तो आपको समझ में आएगा। क्लियर है दोस्त? हम लोग यहां पर देख लिए अर्थ, यानी कि कंटिन्यूअस में लिखकर फ्यूचर का अर्थ निकाल रहे हैं। मतलब कल हम लोग पटना जा रहे हैं, मतलब कल हम लोग पटना जाएंगे, तो we are going to Patna tomorrow, कल हम लोग पटना जाएंगे, इसका अर्थ निकल रहा है ना ऐसा ही। ठीक है, चलिए अब परफेक्ट पढ़ लें। चलिए अब हम लोग परफेक्ट पढ़ते हैं। परफेक्ट बहुत लाजवाब टेंस है दोस्त, इसका सारा सेंटेंस बहुत मजा आएगा, खूब मजा आएगा, खूब मजा आएगा। परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट, क्योंकि हम इसको बचा के रखें दोस्त, क्योंकि सब हमको फिर से लिखना पड़ेगा। तो अब ये परफेक्ट भी हम लोग मिटाएंगे नहीं, पूरा इसके साथ हम लोग साथ में लेके चलेंगे।
Present perfect tense. इसका स्ट्रक्चर क्या होता है बाबू? सब्जेक्ट प्लस हैज और क्या बोले, हैव, ठीक है, have plus V three plus object. Clear है? वेरी गुड, समझ में आ गया? Subject plus has have plus V three plus object. तो इसको कैसे हम लोग लिखते हैं, एक एग्जांपल दें। मैं खाना खा चुका हूं, ऐसे बोलते हैं ना, मैं खाना खा चुका हूं, या मैंने खाना खाया है, मैंने खाना खाया है। दोनों का ट्रांसलेशन क्या बनेगा? सेम ही बनेगा। इसको इस तरह से भी चुका हूं लिख सकते हैं या है भी लिख सकते हैं। तो I have eaten food ऐसे लिखते हैं। देखिए I have eaten food, ये हो गया सब्जेक्ट, ये हो गया हैज have verb, ये हो गया हमारा we three, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट, हो गया एक्सुलरी हो गया ना, ये एक्सुलरी वर्ब, ठीक है, क्लियर है। तो अब आपको समझना है यहां पर आखिर प्रेजेंट परफेक्ट का मतलब क्या होता है। मैं खाना खा चुका हूं, मैंने अभी खाया हूं क्या? मैंने सर मिठाई खाया है, मैंने एग्जाम दिया है, इसका मतलब क्या आप अभी एग्जाम दिए हैं? सर मैंने वो क्या बोलता है, मैंने एसएससी का एग्जाम दिया है सर, मैं सर सीडीएस का एग्जाम दिया हूं, मतलब क्या हुआ? मैं सीडीएस का एग्जाम दिया हूं तो आज दिया हूं। सर मैं यूपीएससी में बैठा हूं सर, तो क्या आज बैठे हैं, अभी बैठे हैं? बैठे थे पिछले साल, अब बोल क्या रहे हैं बैठा हूं। एग्जाम दिए पिछले साल, बोल रहे हैं कि हम आज बैठे हैं। सर चार बार एग्जाम दिए हैं सर, तो चार बार एग्जाम आज दिए थे? चार बार चार साल में दिए होंगे ना, एक चार साल पहले, एक तीन साल पहले, एक दो साल पहले, एक पिछले साल, चार साल हो गया ना जी, चार एग्जाम दिए ना, तो चार साल पहले को भी आप क्या बोल रहे हैं सर मैं दिया हूं, इसका मतलब क्या है? चार साल पहले का बात को भी दिया हूं मैं, आप बोल रहे हैं, समझ में आ रहा है क्यों? आंसर तो आपको पता है, आंसर क्या है? काम का असर है, काम खत्म हो गया है बट काम का असर है, मतलब Present Tense. अब देख रहे हैं दोस्त फंडा कहां पर आके अटक रहा है। काम का असर अगर दिखाते जा रहे हैं हर जगह तो आपको पता चल रहा है कि वो प्रेजेंट है कि पास्ट है। वेरी सिंपल, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड है दोस्त। क्लियर हो रहा है फंडा? फंडा ये है कि आपका वो कौन सा Tense में बोल रहे हैं, काम का असर है कि नहीं है, ये आप ध्यान दे रहे हैं। काम का असर हो रहा है तो प्रेजेंट है, काम का असर नहीं हो रहा है तो वो पास्ट हो जा रहा है। सिंपल, पूरा फंडा क्लियर है। यहां पर मैं खाना खा चुका हूं means what? I have already completed my job. Job was what? Job was having eaten food. खाना खाने का जो काम था, मैंने खाना खा लिया था।
ठीक है, एक्चुअली होना क्या चाहिए था, मैंने खाना खा लिया था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। क्यों? खाना जब भैया खाए थे तो पेट में अभी भी सब है, हलवा पूड़ी सब है पेट में भैया। तो जब पूड़ी हलवा सब है तो असर तो होगा ना, तो असर है तो प्रेजेंट में काम खत्म हो गया है। तो इसका मतलब क्या होगा, काम पूरी तरीके से खत्म हो गया है, काम कुछ बचा नहीं है इसमें। परफेक्ट, इसलिए परफेक्ट का मतलब क्या होता है, परफेक्ट यानी काम का पूर्ण रूप से हो जाना, काम पूरा खत्म हो गया लेकिन सिर्फ उसका असर बचा हुआ है, इसलिए हम लोग इसको क्या बोल देते हैं, प्रेजेंट परफेक्ट Tense, यानी काम पूरी तरीके से खत्म हो गया है। समझ में आ रहा है, काम पूरा खत्म हो गया, उसका असर बाकी है। क्लियर है? चलो डन। अब हम लोग आते हैं अपने इस मुद्दे पे दोस्त। यहां पर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense का स्ट्रक्चर क्या होता है, अब यहां समझिए। Subject plus has have plus been plus V four plus object, ये स्ट्रक्चर होता है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस का। क्यों होता है? अरे अभी आपको बताएं ना, आप बार बार पूछ रहे हैं, थोड़ा सा वेट तो कीजिए, थोड़ा धैर्य रखिए, हम क्यों होगा हम सब बताएंगे आपको, छोड़ेंगे नहीं, एक एक फंडा क्लियर कर देंगे। आखिर ये क्यों लिखे, ये क्यों लिखे, ये क्यों लिखे, ये क्यों लिखे, दूसरा क्यों नहीं लिखे, हम सब बताएंगे। थोड़ा सा धैर्य रखिए, फाउंडेशन तो मजबूत कर लीजिए, समझने लायक तो हम लोग बन जाए दोस्त। आपको सब आता होगा, बट दोस्त हम अपना दिल का तसल्ली के लिए हम चाहते हैं कि आपको पूरा समझा दें, उसके बाद हम आपको बता दें, क्योंकि जब तक वो नहीं समझेंगे दोस्त फंडा मजा में नहीं आएगा समझने में। चलिए, यहां पर क्या था कि आखिर हम इसका यूज क्यों किए, इसका यूज क्यों किए, इसका यूज क्यों किए, थोड़ा सा बता देते हैं। यही क्यों लिखे समझ में देखिए थोड़ा थोड़ा आपको आएगा। यहां पर हम लोग क्या लिखे हैं, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, यानी काम जब लंबे पास्ट से होगा। एक एग्जांपल दें आपको, यहां पे एक एग्जांपल दोस्त यहां लिखते हैं, इसको इरेज कर देते हैं खाली थोड़ा सा, यहां पर इसको थोड़ा इरेज करके जगह बना लेते हैं दोस्त, मजा आएगा। एक एग्जांपल देते हैं हम आपको, एग्जांपल समझ में बहुत मस्त समझ में आएगा। मान लीजिए कि माता जी हैं, आपकी माता जी, हमारी माता जी खाना बनाती हैं, वेरी गुड, खाना बनाती हैं, मान लेते हैं दस आइटम बनाना है माँ को आज, माँ को आज दस आइटम बनाना है, और माँ कितने बजे से खाना शुरू करती है बनाना, नौ बजे से। तो हमारे घर में कुछ मेहमान आने वाले हैं, तो माँ नौ बजे से खाना शुरू करती है बनाना, और घर में दस आइटम बनाना है, कुछ मेहमान आने वाले हैं, उनको खाना देना है, तो अच्छा अच्छा खाना खिलाना पड़ेगा। मान लेते हैं माँ बनाई क्या, आ, पुलाव बनाएगी, तड़का दाल बनाएगी, आ, दही बड़ा बनेगा, आ, फिर सब्जियां बनेगी दो तीन तरह की, ठीक है।
कढ़ी बनेगा, बहुत सारा आइटम बनेगा आज। चलिए भैया दस आइटम बनाना है, माँ को नौ बजे से खाना बनाना है, एक समय तो बने नहीं पाएगा ना भाई। चलो तो माँ क्या की, यहां से खाना बनाना का कार्यक्रम शुरू की। टाइम कितने बजे शुरू हुआ? नौ ए एम से। ध्यान से समझिएगा, पूरा का पूरा फंडा क्लियर हो जाएगा आपका। ये तीनों Tense का हम एक साथ खिचड़ी करने जा रहे हैं भैया, क्रक्स है भाई, बहुत ध्यान से समझिएगा, एकदम ध्यान से। नौ बजे मां खाना शुरू करके बनाना, ठीक है। दस आइटम बना था, ठीक है, दस आइटम, टेन आइटम्स का आज डिमांड था, क्यों? घर में आज गेस्ट आने वाले हैं, क्लियर है। तो मां नौ बजे से खाना बनाना शुरू करती है और अभी कितना बज गया है, मान लेते हैं कि अभी बारह ग्यारह बज रहा है, ठीक है, ग्यारह बज रहा है, इलेवन ए एम हो रहा है, ग्यारह बज गया तो हम लोग क्या बोलते हैं, मां दो घंटे से खाना बना रही है, एम आई राइट? एक सेंटेंस है, मां दो घंटे से खाना बना रही है। मां दो घंटे से खाना बना रही है। इसका ट्रांसलेशन हम लोग कैसे बनाते हैं? Mother, mother has been cooking food for two hours. ठीक है, अब समझेंगे यहां पर मां दो घंटे से खाना बना रही है, मां नौ से ग्यारह बजे तक बन गया, तो क्या दो घंटे में सब आइटम बन जाएगा? दस आइटम संभव है? कढ़ी भी बना देना है, दही बड़ा भी बना देना है, पुलाव भी बना देना है, तड़का भी बना देना है, पनीर की सब्जी बना देना है, और फूलगोभी की सब्जी बना देना है, थोड़ा चोखा भी बना देना है, थोड़ा भूंजिया बना देना है, पापड़ भी तल देना है। संभव है सब कर देना दो घंटे में? नहीं। तो क्या होगा, मां उसमें से छह सात आइटम मां बना दी है दो घंटे में। मां मान लेते हैं कि छह आइटम बना दी है, तो यहां से आते में छह आइटम क्या हो गया, छह आइटम्स कंप्लीटेड, छह आइटम्स कंप्लीटेड हो गया। चूल्हे पे दो आइटम ऑलरेडी चढ़ा हुआ है, तो कितना हो गया, छह और दो आठ। यहां तक कितने हो गए, आठ आइटम्स हो गए, और दो आइटम अभी भी रिमेन है, बचे हुए हैं भैया खत्म करने के लिए। यानी कि जो आठ छह आइटम खत्म हो गया, देखिए कितना ध्यान से समझने की बात है, ये Tense कितना जबरदस्त तरीके से बनाया गया है। काम छह काम खत्म हो गया, तो अभी हम क्या पढ़े थे, जो काम खत्म हो जाता है उसको क्या बोलते हैं, पास, ए, परफेक्ट बोलते हैं, एम आई राइट? तो ये छह काम क्या हो गया, परफेक्ट हो गया, परफेक्ट हो गया। कॉन्टिन्यूअस में हम लोग क्या सीखे थे, काम अभी भी चल रहा है और आगे भी कंटिन्यू रहेगा, यही ना। हम लोग रोटी खा रहे हैं, मैं रोटी खा रहा हूं, मतलब मैंने दो ही रोटी खाया ना भैया, अभी आठ रोटी मेरा खाना बाकी है, तो खाने में वक्त तो लगेगा ना, दस मिनट लगे, पंद्रह मिनट लगे, बीस मिनट लगे, इट विल टेक टाइम।
तो यहां पर भी खाना बनने में दो आइटम बचा हुआ है यार, कम से कम 10 मिनट 15 मिनट आधा घंटा तो लगेगा। अरे पापड़ ही तलना रहेगा, भूंजिया ही भूंजना होगा, समय तो लगेगा, आधा घंटा तो लगेगा ना भाई। तो दो आइटम खत्म हो गया, दो आइटम मतलब चूल्हे पे चढ़ा है और दो आइटम बाकी है, तो मतलब काम अभी कंटिन्यूएशन में है, कॉन्टिन्यूअस है। तो क्या हो गया? परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। काम अभी हो रहा है तो क्या हो गया? प्रेजेंट, यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। अब समझ में आया दोस्त क्यों हम इसको ऐसे लिखे हैं? काम लंबे पास्ट में शुरू हुआ और अभी भी जारी है, मतलब काम का एक हिस्सा खत्म हो गया, दूसरा हिस्सा जारी है। पूरा फंडा क्लियर हो जाएगा। काम का एक हिस्सा खत्म हो गया है और दूसरा हिस्सा जारी है, तो हम लोग क्या बोलते थे उसको? परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। एक हिस्सा खत्म हो गया तो परफेक्ट हो गया, और जो बाकी है वो कॉन्टिन्यूअस हो गया। काम अभी हो रहा है तो प्रेजेंट है, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। पूरा फंडा क्लियर है दोस्त? तो इस तरह से प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का हम लोग यूज करते हैं। अब यहां पर एक चीज और आपको समझना है, जैसे एक एग्जांपल और देते हैं आपको। अब थोड़ा सा रेज कर दें, अब समझ में आ गया होगा। चलिए पूरा फंडा क्लियर है, इसको आप चाहे तो स्क्रीनशॉट लेकर इसको बना लें, पॉज करके बना लें, चीज को समझिएगा, जो बोल रहे हैं उसका नोट्स जरूर बना लीजिएगा, ये आपको बहुत काम करेगा। ये रामबान की तरह आपको काम करना है दोस्त, पूरा फंडा ही क्लियर हो जाएगा, कहीं पर भी कोई डाउट नहीं होगा बाबू आपको। अगर इसको जितना बढ़िया से इसको समझ के लिख लीजिएगा अपने शब्दों में, इसका नोट्स बना लीजिएगा, कमाल हो जाएगा। क्योंकि इस तरह से एग्जाम्पल बाबू कहीं किताब में नहीं दिखता है ना लिखा हुआ। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपको सारा फंडा क्लियर कर दें, हाँ, इसलिए हम आपको बोले थे कि जो चीज बता देंगे दोस्त वो आपको बहुत काम करेगा, बहुत मजा आएगा आपको। और जिस दिन आपको ये बताएंगे जिस समय कि क्यों होता है, उस समय आपको इतना मजा आएगा सीखने का ना, कमाल का मजा आएगा दोस्त। बहुत मुश्किल से आपको ये सब चीज मिलेगा पढ़ने को। चलिए एक एग्जाम्पल और आपको बताते हैं। मैं 2018 से यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूं, हाँ, कोई एग्जाम की तैयारी कर रहा हूं, कुछ का भी तैयारी कर रहे हैं। मैं 2020 से मान लेते कोई पढ़ाई का, एमबीए का तैयारी कर रहा हूं, किसी भी एग्जाम का तैयारी कर रहे होंगे 2020 से, तो कैसे बोलेंगे? I have been preparing for UPSC since 2020, ऐसे बोलेंगे ना। I have been preparing, I have been preparing for UPSC, ठीक है, I have been preparing for UPSC since 2020, मतलब मैं 2020 से क्या लिखेंगे हिंदी, मैं देखिए दोस्त एक चीज याद रखिएगा, बिना हिंदी के यानी बिना अपने रीजनल लैंग्वेज के मत ट्राई कीजिएगा। अगर आपका पकड़ बहुत मजबूत चाहिए तो you have to write इधर Hindi, Marathi, Bangla, whatever it may be, you need to write your regional language, that is very important. What I am saying is बहुत जरूरी है दोस्त, आपका बेस एकदम लाजवाब हो जाएगा, कमाल कर देंगे आप। तो मैं 2020 से क्या कर रहा हूं, यूपीएससी का तैयारी कर रहा हूं, तैयारी कर रहा हूं। अब एक चीज और समझिएगा, कर रहा हूं या करता रहा हूं, बहुत सारी किताबों में दोनों लिखा रहता है, करता रहा हूं, करता रहा हूं, इसलिए इसमें घबराने की जरूरत नहीं है। कॉन्टिन्यूअस और परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में कोई अंतर नहीं, बस एक ही अंतर है कि आपको उस वाक्य से यह पता चल जाएगा कि वो काम लंबे समय से हो रहा है। ठीक है, मैं खेलता रहा हूं, मैं खेलता रहा हूं और मैं खेल रहा हूं, दो वाक्य हो जाता है, समझ लीजिए पहले इसको। मैं खेल रहा हूं, मैं खेल रहा हूं और मैं खेलता रहा हूं, मैं खेलता रहा हूं। इस तरह का अगर वाक्य आपके सामने आ जाए तो देखिए वाक्य का पढ़ने से आपको अर्थ समझ में आ जाएगा कि काम जो है अभी हो रहा है कि लंबे समय से हो रहा है। अभी आपको सिखाए थे हम रिसेंट पास्ट और long past, recent past present continuous, long past perfect continuous. मैं खेल रहा हूं, I am playing, मैं खेलता रहा हूं, I have been playing. Sentence के अर्थ से आप समझिए कि लॉन्ग पास्ट है कि रिसेंट पास्ट है, पूरा फंडा क्लियर हो जाएगा दोस्त। अगर ये रिसेंट पास्ट है तो कॉन्टिन्यूअस में जाएगा, अगर लॉन्ग पास्ट है तो ये परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में जाएगा। क्लियर है फंडा? चलो ठीक है। अब आपको यहां समझा, समझना है क्यों इसमें लिखाया, क्यों इसमें लिखाया। अगर आप 2020 से यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, मान लेते हैं कि अगर आपका 100% तैयारी हो जाएगा तो यूपीएससी में सिलेक्शन हो जाएगा, मान लेते हैं, एकदम लेमन टर्म में बात करें, अगर 100% अगर आपकी तैयारी हो गई तो आपका यूपीएससी में हो जाएगा। क्लियर है? आपका जो भी सिलेबस है, हमको सिलेबस पता नहीं है दोस्त, बस आप समझने की कोशिश कीजिएगा जो मेरा बोलने का मतलब है। मान लेते हैं यहां से यहां तक, अरे भैया 2 साल में, अभी 2022 चल रहा है, अक्टूबर आज शुरू हुआ, आज फर्स्ट अक्टूबर है दोस्त, तो 2022 चल रहा है, आज फर्स्ट अक्टूबर है, तो आप इन 2 वर्षों में कुछ तो पढ़े होंगे, कुछ तो पढ़े होंगे। मान लेते हैं कि आपकी तैयारी 50% हो गई, 50% 50% what? 50% has been completed. Now the rest is what? 50%. You have to finish it off. तो what have you to do is, आपने जब इतना खत्म कर लिया तो इतना आपका बाकी है। अगर इतना बाकी है मतलब still it is on, you have not left at all. It means what? आप काम कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, आपकी तैयारी हो रही है। तो यहां तक आपकी तैयारी कंप्लीट हो गई है, यानी ये परफेक्ट हो गया। एंड now ये आपका भी चल रहा है, मतलब कॉन्टिन्यूअस है, यानी कि परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। अब समझ में आ रहा है क्यों यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब एक चीज और है, आप बोलेंगे सर यहां पर तो आप फॉर लगाए हैं, सर यहां पर तो आप सिंस लगाए हैं। आप प्रीपोजिशन वाला सेक्शन देखिएगा जो हम आपको बता दिए हैं, उसमें सिंस फॉर का बिल्कुल सटीक डेफिनेशन बताया हुआ, कैसे यूज करते हैं वो भी बताया हुआ है। हम आई बॉल में डाल देंगे, आप देख लीजिएगा। वैसे फिर भी हम आपको भी बता दे रहे हैं, उसमें बहुत अच्छे से क्लियर किया हुआ है। अब यहां पर ये आपको देखना है कि सिंस और फॉर का यूज कहां करते हैं, समझ गए? तो खास समय पे होता है। जैसे आप बोलेंगे टू ओ क्लॉक बोल देंगे, मंडे बोल देंगे, आप बोल देंगे सर 2020, आप बोल देंगे सर, अ, मॉर्निंग। इस तरह से आपका क्या हो जाएगा, ये पॉइंट ऑफ टाइम हो जाएगा। पीरियड ऑफ टाइम क्या बोलेंगे, टू डेज हो सकता है, वीक हो सकता है, क्या लिखेंगे दोस्त यहाँ पे, टू मंथ्स हो गया, टू ईयर, टू ईयर्स हो गया। इस तरह से आप लिख सकते हैं। मतलब क्या, सिंस का यूज हम लोग पॉइंट ऑफ टाइम के लिए करेंगे जो खास समय होगा, फॉर का यूज करेंगे पीरियड ऑफ टाइम के लिए जो समय अंतराल के लिए होगा। Two o'clock Monday two thousand twenty morning evening night, इस तरह से हम लोग लेंगे, खास समय हो जाएगा। और पीरियड के लिए क्या लेंगे दोस्त, जब हम लोग two days, two weeks, two months, two years, अगर हम लोग ऐसे बात करें तो इसका इस्तेमाल कैसे हो जाएगा, फॉर्म हम लोग लगाएंगे दोस्त। यहां तक हमको लगता है कि आपका पूरा फंडा क्लियर हो रहा होगा। अब आपको लगता है हम लोग यहां पर सिंपल प्रेजेंट कैसे यूज किए, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस कैसे यूज किए, प्रेजेंट परफेक्ट कैसे यूज किए, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस कैसे यूज किए दोस्त। अब आपको लगता है कि पूरा समझ में आया होगा, ठीक है। अगले वीडियो में हम लोग past tense का पढ़ेंगे और उसके बारे में सारे समझेंगे कैसे उसका यूज किए दोस्त। क्लियर है? सारा फंडा क्लियर करेंगे, समझेंगे तब कि कैसे हम लोग का ये स्ट्रक्चर जो है यही यूज हुआ है। क्लियर है? तब मजा आएगा दोस्त पढ़ने में, असली पढ़ने का मजा तभी आएगा। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में past tense के साथ। Thank you दोस्त, जय हिंद।